दोस्तो मैं सुझीत कुमार एडवांस एक्षल ट्रेडिंग सेंटर से आपका स्वागत करतो हमारी इस वीडियो टिटोरियल में जहां आप सीखते हैं कम्प्लीट एडवांस एक्षल माकरों प्रोगामिंग की 101 सेंपल कोड की उपर बात कर रहां और यह 9 वीडियो है मेरा और 9 वीडियो में हम बात करेंगे कि एक ही बार में बहुत सारे शीटोराया ऑ कि बाकि सारे कैसे हा अंहा इसके बारे में हम आपके चाहिए करेंगी आगे बढ़ने से पहले एक चोटी सी इंफॉमेशन कि अगर आप complete sequence वीडियो चाहते हैं तो मेरा app डाउनलोड करें मेरा app में आपको हर courses की सारी सिक्वेंशली वीडियो फाइल सब कुछ मिल जाएगा साथ में टेलिफटिंग सब्वर्ट भी मिलेगा आप मेरे साथ live online class जॉइन करना चाहते हैं तो आज ही रात को नौ बज़े में एक बैस शुरू कर रहा हूं वीडियो माइक्र प्रगामिंग का जिसमें हम complete वीडियो प् एक बार problem discuss कर लेते हैं कि मेरे पास कई सारे sheets हैं सीट वन को छोड़के बाकि सारे sheet को hide करना चाहते हैं या unhide करना चाहते हैं तो यहां आते है माइक्रोज में आते हैं और यहां पर और यहां पर हम इंसार्ट करते हैं और यहां पर हम सब्जेक्ट देते हैं सब्जेक्ट और यहां पर HD और यहां पर sample sample underscore nine right open close अब यहां पर हम लिखते हैं dim w as a work sheet work sheet होगा work sheets नहीं होगा पर लिखते हैं 4 h w in active workbook workbook.work sheets यहां में work sheets होगा यहां लगेगा ध्यान लगेगा यहां पर next w और यहां पर हम देंगे code अब यहां पर अगर आपके बाद क्यों में mean seat है seat one है तो seat one को मैं data कर देता हूँ और मैं चाहता हूँ data sheet को छोड़ के सारे sheet को अब यहां पर अगर मैंने किया if condition में कि if w.name is not equal to data that यहां पर and it e and the and it और यहां पर करते हैं कि w. अब यहां पर दो चीए कि हम w.visualty visual हुआ अगर मैंने कर दिया very hidden तो very hidden में क्या होगा कि जितने भी side जितने भी seats होंगे वो सारे hide हो जाएंगे उसको unhide आप code से ही कर पाएंगे normally जाके right click करके code आप unhide नहीं कर सकते हैं लेकि अगर मैंने आप इसको आप normally right click करके hide कर सकते हैं तो मैं यहां पर नॉर्मल ही करता हूं वरी नहीं करता हूं यहां पर कर दिया है अब यहां मैसेज देना चाहिए तो मैसेज दे सकते हैं msg box all seat have hide अब इसको यहां से हम run करते हैं माइक्रो में जाके तो देखिए सारे seat hide हो गया अन हाइट करना हो तो इसी पर seat के जगह पर अन हाइट कर दीजिए अब चाहते कि माइक्रो आटोमेटिक हो जाए तो यहां दिस वर्क बूक में यहां पर वर्क बूक ओपन में उस माइक्रो का नाम लिख दीजिए वह फाइल जैसी ओपन होगा यह अट्रमेटिक सबको हाइट कर देगा तो हम इसका यूज करते कि जो मैं लॉगिंग बगरा करवाते हैं वहां पर इसका यूज तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको अगर मेरी वीडियो चाहिए तो आप डाउन्लूड कर लीजे मेंसा सीखना है तो फ्राफट आप मुझे कॉल कर सकते हैं आज ही बैस सुरू हो रही है तो फ्राफट कॉल अटिय। solder खेंगे पडिय। धूल